ओम श्री गणेशाय नमः। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सिंह राशि के बारे में। 11 मई सोमवार से लेकर 17 मई रविवार तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। यह समय ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष का समय है और सिंह राशि वालों के लिए बेहद खास और शानदार है। चलिए शुरुआत करते हैं 11 तारीख सोमवार से। दोस्तों, 11 तारीख सोमवार को पंचमी तिथि रहेगी, पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र होगा। इस दिन चंद्रमा धनु राशि से गोचर करेंगे, शुक्र का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। सिंह राशि वालों, सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बहुत बेहतरीन होने वाली है। सोमवार के दिन आप अपने कामों के प्रति समर्पित रहेंगे। आपके अंदर डेडिकेशन बढ़ेगी, आपकी संकल्प शक्ति, आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। आप में आत्मसम्मान बढ़ेगा। इस दिन आपकी लीडरशिप क्वालिटी बढ़ते हुए दिखाई देगी। आप में बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस होगा और सोच भी बहुत सकारात्मक रहेगी। एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ आप अपने कामों को अंजाम देने वाले हैं। इस दिन आपकी मानसिकता स्वतंत्र रहेगी और आजादी से आप फैसले लेंगे। किसी भी तरह से किसी का भी दबाव आप झेलने वाले नहीं हैं। इस दिन प्रभावशाली व्यक्तित्व नजर आएगा। दोस्तों, आपके लिए यह समय करियर में आने वाली मुश्किलों को समाप्त करेगा और आगे बढ़ने के बहुत से मौके आपको इस दिन मिलने वाले हैं। करियर के लिहाज से समय बहुत बेहतरीन होगा। नई नौकरी तलाश कर रहे लोगों को सफलता मिलेगी। इस दिन आपको विशेष मान सम्मान की प्राप्ति होगी। आपके कामों की तारीफ की जाएगी। आपका दबदबा अपने घर में और अपने कार्यस्थल पर कायम होगा। लोग आपसे प्रभावित रहेंगे और आपकी राय लेकर चलना पसंद करेंगे। इस समय में आपके पराक्रम में वृद्धि होगी। आपको मित्रों से मदद प्राप्त होगी। भाई बहन से अच्छा सहयोग मिलेगा। इस समय में यात्राओं का योग भी आपके लिए बनने वाला है और हर प्रकार से नए लोगों से मुलाकात इस दिन हो सकती है। इस दिन नए लोगों से आपके अच्छे संबंध कायम होंगे। बातचीत से भी आपकी समस्याओं का हल निकलेगा और किसी भी तरह से आपके नए संबंध इस दिन बन सकते हैं। ऑनलाइन भी नई मित्रता हो सकती है। संतान सुख की प्राप्ति सिंह राशि वालों को सोमवार को होगी। सोमवार के दिन गुप्त धन की प्राप्ति होगी। रुका फंसा धन मिलेगा। धन संबंधी समस्याएं दूर होंगी। परिवार में खुशियां बनी रहेंगी और आपकी लव लाइफ भी बहुत जबरदस्त रहने वाली है। हर प्रकार से पारिवारिक रिश्तों में मिठास देखी जाएगी और आपकी सेहत बहुत अच्छी रहेगी। मन भी प्रसन्न रहेगा। दिन आपके लिए अति उत्तम है और भाग्यशाली है। बात करें 12 तारीख मंगलवार की, इस दिन षष्ठी तिथि रहेगी। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र होगा। चंद्रमा मकर राशि से गोचर करेंगे। सूर्य का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। सिंह राशि वालों, मंगलवार के दिन आप बहुत ज्यादा इनोवेटिव रहने वाले हैं।
आपके अंदर जिज्ञासाएं बढ़ेंगी और आपकी क्यूरियोसिटी बढ़ने वाली है। नई चीजों में, नए कामों में रुचि बढ़ेगी और हर प्रकार से हर काम की तह तक आप जाएंगे। इस दिन आप शोध के काम में पड़ सकते हैं। इस दिन आप नई रिसर्च कर सकते हैं। विज्ञान और टेक्निकल चीजें आपको पसंद आने वाली है। तर्क वितर्क की शक्ति का विकास होगा। आर्ग्यूमेंटेशन इस दिन हो सकते हैं। किसी से भी बहस में आपकी जीत होगी और वाद विवाद में आप आगे रहेंगे। इस दिन आपकी सोच बहुत गहरी होगी। कुछ कामों में डीप थिंकिंग रहेगी और बड़ी ही गंभीरता से आप अपने कामों को अंजाम देंगे। इस दिन आप लॉजिकल रहेंगे और इस दिन आपकी अप्रोच भी रियलिस्टिक रहेगी। हर प्रकार से आप वास्तविकता में विश्वास रखेंगे और किसी भी तरह से आपको बहुत बड़ी कामयाबी और सफलता भी इस दिन प्राप्त हो जाएगी। इस दिन आपकी मुश्किलें दूर होंगी। यह समय आपको आगे बढ़ाने वाला है। इस समय में सामाजिक संबंधों में भी सुधार आएगा और सामाजिक स्तर पर आपका दायरा बढ़ेगा और नए लोगों से आपके नए रिश्ते बन सकते हैं। हर प्रकार से यह समय आपको तरक्की देने वाला है। दोस्तों, बात करें तेरह तारीख बुधवार की, इस दिन सप्तमी तिथि रहेगी। श्रवण नक्षत्र होगा। चंद्रमा मकर राशि से गोचर करेंगे और चंद्रमा का ही नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। दोस्तों, बुधवार के दिन बेवजह की चिंता आपको हो सकती है। तेरह तारीख बुधवार के दिन पुरानी बातों को सोचकर मन परेशान हो सकता है। इस दिन आप इमोशनल हो सकते हैं, भावुक हो सकते हैं। कोई पुरानी याद आपको सता सकती है और इस दिन आपको किसी भी तरह का भय भी हो सकता है। इस दिन आपको फिजूल की बातों में ध्यान नहीं देना चाहिए और अपने कामों की तरफ फोकस करना चाहिए। किसी भी प्रकार से नए काम की शुरुआत बुधवार को ना करें। बुधवार के दिन रिस्क लेने से बचें, खर्चों पर भी नियंत्रण बनाना होगा। बात करें चौदह तारीख गुरुवार की, इस दिन अष्टमी तिथि रहेगी। धनिष्ठा नक्षत्र होगा। दिन में चंद्रमा मकर राशि में और शाम को कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। मंगल का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। सिंह राशि वालों, यह समय आपके लिए बहुत बेहतरीन होगा। आपके स्वभाव में इस दिन तेजी बनेगी। इस दिन पूजा पाठ में, धर्म अध्यात्म में, गुप्त विद्याओं में आपकी रुचि रहेगी और आप दूसरों की मदद करना चाहेंगे। दूसरों की भलाई करने से आपका मन प्रसन्न होगा और दूसरों की मदद करने से आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा। इस दिन आपके भौतिक सुख भी बढ़ने वाले हैं। कई तरह की मनपसंद चीजें आप प्राप्त करने वाले हैं। इस दिन आप अपने शौक पूरे करने के लिए भी खर्च करेंगे। इस दिन आपके घर में नया सामान आ सकता है। पारिवारिक जिम्मेवारियों को आप बखूबी निभाएंगे। माता पिता से सहयोग की प्राप्ति होगी और घर परिवार से धन दौलत भी मिल सकती है। अपने भाग्य का साथ मिलेगा, आपके ज्ञान में वृद्धि होगी और नई चीजों को आप बहुत आसानी से समझ लेंगे। इस समय में आप साहसी रहेंगे और इस समय में आप मुश्किल कामों को अपने लिए आसान बना देंगे। कठिन परिस्थितियों में भी आपका हौसला बुलंद रहेगा और पुराने अधूरे काम इस दिन बनने वाले हैं। इस दिन पुरानी समस्याओं का हल होगा।
जिसमें परिवार के लोगों का सहयोग भी उत्तम रहेगा। जमीन जायदाद के मामलों में इस दिन आपको सफलता मिल सकती है। इस दिन भूमि के विवाद और संपत्ति के विवाद सुलझ सकते हैं। पैतृक संपत्ति के वाद विवाद दूर होंगे और आपको धन दौलत प्राप्त होगी। इस दिन वाहन के सुख मिलेंगे और मित्रों से लाभ मिलेगा। मौज मस्ती भी होगी और काम में भी आपकी रुचि रहेगी। हर प्रकार से यह समय आपके लिए बेहतरीन होगा। दोस्तों, बात करें 15 तारीख शुक्रवार की, इस दिन नवमी तिथि रहेगी। शतभिषा नक्षत्र होगा। चंद्रमा कुंभ राशि से गोचर करेंगे। राहु का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। सिंह राशि वालों, यह दिन आपको अचानक से बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ हो सकता है। अचानक से आपकी इनकम इस दिन बढ़ सकती है। इस दिन आपके पर्सनल और प्रोफेशनल रिश्ते बहुत मजबूत होंगे। आपकी सामाजिक छवि में सुधार आएगा। आप रचनात्मक रहेंगे, कलात्मक रहेंगे और मिलनसार व्यक्तित्व रहेगा। इस दिन आप व्यवहार कुशल रहेंगे। सामाजिक संबंधों के द्वारा मानसिक व भावनात्मक सुख की प्राप्ति होगी। समय आपके लिए बहुत बेहतरीन होगा और नए रिश्ते आपके इस दिन बनने वाले हैं। नए लोगों से अच्छी जान पहचान होगी और व्यापार के चलते आपको बड़ा मुनाफा इस दिन हो सकता है। व्यापार में आने वाली समस्याएं इस दिन दूर होंगी। नए लोगों का साथ आपके काम आने वाला है और सामाजिक स्तर पर आप फेमस हो सकते हैं। आपके मन में भी बहुत सी नई इच्छाएं उत्पन्न होंगी और आप बहुत ज्यादा महत्वाकांक्षी भी रहेंगे। इस दिन आपको वैवाहिक जीवन में मिठास बनाए रखनी चाहिए और वैवाहिक जीवन में बोलचाल ना करें और वैवाहिक जीवन में वाद विवाद ना करें। दोस्तों, बात करें 16 तारीख शनिवार की, इस दिन दशमी तिथि रहेगी। पूर्व भाद्रपदा नक्षत्र होगा। चंद्रमा कुंभ राशि से गोचर करेंगे। बृहस्पति का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। सिंह राशि वालों, यह समय आपके लिए बहुत बेहतरीन है। इस दिन बच्चों से जुड़ी हुई तमाम तरह की परेशानियां दूर हो जाएंगी। बच्चों को पढ़ाई लिखाई में आने वाली समस्याएं दूर होंगी। शिक्षा के क्षेत्र में बच्चों का मन लगेगा और बड़ी सफलता और कामयाबी मिल सकती है। किसी भी तरह के ऑनलाइन एग्जाम इंटरव्यू में आप कामयाब रहेंगे और यह समय तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे। गुप्त धन की प्राप्ति होगी। इस दिन अचानक से धन लाभ होगा। इस दिन गुप्त रूप से मदद भी प्राप्त होगी और यह मदद आपको अपने दोस्तों से और अपनी ससुराल से मिल सकती है। इस समय में पिताजी से भी बड़ा लाभ मिल सकता है। यह समय आपकी लव लाइफ बेहद खास रहने वाली है। आपसी रिश्तों में मिठास रहेगी और एक दूसरे के साथ समय भी आप बिताने वाले हैं। एक दूसरे से फोन पर बात भी हो सकती है और मिलना जुलना भी हो सकता है। दोस्तों, हर प्रकार से समय बेहतरीन होगा, लेकिन आपको खाने पीने का ख्याल इस दिन रखना चाहिए।
बात करें 17 तारीख रविवार की, इस दिन एकादशी तिथि रहेगी। उत्तर भाद्रपदा नक्षत्र होगा। चंद्रमा मीन राशि से गोचर करेंगे। शनि का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। सिंह राशि वालों, यह समय आपकी डेली इनकम को बढ़ाने वाला है। रविवार के दिन अधिक मेहनत और भागदौड़ हो सकती है। रविवार के दिन गुप्त विद्याओं में, पूजा पाठ में, धर्म आध्यात्म में और गुप्त कामों में आपकी रुचि बढ़ सकती है। रविवार के दिन आप में तामसिक ऊर्जा बढ़ सकती है और भोग विलास में भी आपका समय लग सकता है। इस दिन मौज मस्ती कुछ अधिक हो सकती है और अपने कामों में मन कम लग सकता है। इसलिए आपको अपनी कंसंट्रेशन को बेहतर करना चाहिए और अपने कामों की तरफ ही फोकस रहना चाहिए। इस दिन आपको किसी भी तरह के बहुत बड़े बदलाव नहीं करने चाहिए। किसी को भी ब्याज पर या उधार पैसे ना दें। लेन देन में सावधानी रखें। अनजान लोगों से दूरी बनाएं। रविवार के दिन लड़ाई झगड़े से आपको बचना है। दोस्तों, इस सप्ताह में सभी दिन आपके लिए बेहद खास हैं। बस रविवार के दिन थोड़ी सावधानी रखनी होगी। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से ओम श्री गणेशाय नमः जरूर लिखें।